हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि SELL करने का PERFECT TIME क्या होता है। कई बार लोग डिफरेंट तरीके से SELL करते हैं, लेकिन कई बार उनको प्रॉफिट मिलता है और मैक्सिमम टाइम नुकसान उठाना पड़ता है। अब नुकसान क्यों होता है? क्योंकि वो SELL तो करते हैं लेकिन वो PERFECT TIME नहीं होता, परफेक्ट जगह नहीं होता है जहां पे आपको SELL साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करना है। तो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कौन सा PERFECT TIME होता है जब हमें SELL साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करना है, जहां पे लॉसेस के चांसेस बहुत कम देखने को मिलते हैं और इससे आप अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को भी इंक्रीज कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हमें कब SELL करना है, SELL करने का PERFECT TIME क्या होता है। यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और सबसे पहला जो चार्ट आपको देखने को मिल रहा है वो है आपका सन फार्मा का डेली चार्ट है। तो यहाँ पे आप टाइम फ्रेम कुछ भी ले सकते हैं, आप चाहो तो 5 मिनट वाला टाइम फ्रेम ले लो, 15 मिनट टाइम फ्रेम ले लो, या फिर आप यहाँ पे 1 आवर टाइम फ्रेम ले लो, या फिर 1 डे टाइम फ्रेम ले लो। 1 डे यहाँ पे हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि यहाँ पे हमें कैंडल में मैच्योरिटी दिखता है और आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाएगा। जब आप ये कॉन्सेप्ट समझ जाओगे उसके बाद इसका इंप्लीमेंटेशन किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम डेली टाइम फ्रेम में इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं, फिर इंप्लीमेंटेशन आप अपने हिसाब से जो भी टाइम फ्रेम सुटेबल लगता है वो कर सकते हैं। लेकिन जो STRATEGY यहाँ पे बताया गया सेम STRATEGY को आपको फॉलो करना, उसमें कोई चेंजेस नहीं करना है, कोई भी चेंजेस वहां पे आपको नहीं करना है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या करना होता है, सबसे पहले जो मेन चीज है हमें क्या आइडेंटिफाई करना होता है, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और दूसरा एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस। कोई भी STRATEGY अगर आप फाइंड कर रहे हैं या फिर कहाँ हमें बाई करना या SELL करना, सबके लिए हमें सपोर्ट या रेजिस्टेंस बेसिक चीज होता है, हमें आइडेंटिफाई करना। विदाउट सपोर्ट या रेजिस्टेंस आइडेंटिफाई किए हुए हम मार्केट में कुछ नहीं करेंगे। अगर हमें ये नहीं मिल पा रहा मतलब हमें अभी और मार्केट के बारे में सीखने की जरूरत है। तो सबसे पहले आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करना सीखिए, उसके बाद ट्रेडिंग करने के बारे में आपको सोचना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना, सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करना। ये कैसे आइडेंटिफाई करते हैं उसके बाद हम फाइंड करेंगे कि PERFECT TIME क्या होता है SELL करने का। तो यहाँ पे देखिए प्राइस आपका नीचे से ऊपर गया, यहाँ पे आपका एक हाई बना है जिसको हम एच वन से डिनोट कर देते हैं। फिर प्राइस नीचे आया, यहाँ पे आपका एक एल वन बनाया, पहला लो बनाया, उसके बाद ऊपर गया, हाई से नीचे, हाई के करीब गया लेकिन इससे नीचे ही रह गया, दूसरा लो आपका यहाँ पे बनाया। तो क्या करेंगे, इन दोनों लो को ज्वाइन करते हुए हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देंगे। इस तरीके का हमारा ट्रेंड लाइन ड्रॉ हो जाएगा जो कि हमारा सपोर्ट के रूप में काम करे। यानी यहाँ पे हमें सपोर्ट लेवल मिल गया और सपोर्ट लेवल जो ड्रॉ करना एटलीस्ट हमें टू लो चाहिए और उस लो के बेसिस पे हम सपोर्ट लाइन ड्रॉ करेंगे। और एट द सेम टाइम हमें टू हाई भी चाहिए, यहाँ पे एक ही हाई मिला, फिर प्राइस आपका ऊपर गया, यहाँ पे हमें दूसरा हाई देखने को मिला है। तो क्या करेंगे, इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे और ये ट्रेंड लाइन हमारे लिए रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। अब हमारे पास रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल दोनों अवेलेबल है। अब यहाँ पे देखिए, अब क्या हो सकता है, प्राइस इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकल सकता है या फिर यहां से वापस नीचे लौट सकता है। तो हमें SELL करने का PERFECT TIME कब फाइंड करना है, हमें इस वाले पोर्शन पे फोकस नहीं करना जहां पे रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक हो जाता है, हमें इस वाले पोर्शन पे फोकस करना जहां पे रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक ना हो, रेजिस्टेंस लेवल को टच करके प्राइस ऊपर आए, रेजिस्टेंस लेवल से ये रिवर्सल दिखाए, हमें उस वाले पॉइंट पे फोकस करना है। और सिर्फ रिवर्सल के बेसिस पे भी हम सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे। यहाँ पे हमें क्या चाहिए, इसके साथ साथ हमें चाहिए एक स्ट्रॉन्ग निगेटिव पैटर्न। अब ये पैटर्न कैसा भी हो सकता है या एक ही पैटर्न बार बार रिपीट हो सकता है, लेकिन हमें एक स्ट्रॉन्ग निगेटिव पैटर्न चाहिए। कब, रिवर्सल के बाद, यानी जब रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक ना हो उसके बाद स्ट्रॉन्ग निगेटिव पैटर्न मिलेगा, तो वो हमारे लिए PERFECT TIME होगा, PERFECT जगह होगा जहां पे हमें सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करना। और यहाँ पे अगर आप SELL करेंगे तो आपका ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज होगा और आपके लॉसेस के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस लेवल पे ज़्यादा फोकस करना, सपोर्ट लेवल पे ज़्यादा फोकस नहीं करना। अगर सपोर्ट लेवल ब्रेक भी हो जाता है तो हम यहाँ पे उतना ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, हम फोकस करेंगे रिवर्सल के ऊपर, वही हमें PERFECT TIME बताएगा। अब देखिए वापस से क्या हुआ, प्राइस आपका इसके करीब गया है और यहाँ पे जाते ही एक और काम हो रहा है। क्या हो रहा है, ऊपर में हमें टेल देखने को मिल रहा है। ऊपर में टेल का मतलब है कि यहाँ पे बायर्स कमजोर हो रहा है। और एक और चीज देखना है कि रेजिस्टेंस लेवल के करीब जाते जाते बायर्स का कमजोर होना जरूरी है, और बायर्स कमजोर होगा और उसके बाद अगर आपका सेलर्स स्ट्रांग हो रहा, मतलब यहाँ पे पावर का ट्रांसफर काफी स्विफ्ट तरीके से हो रहा है, काफी सिस्टमैटिक तरीके से हो रहा है। अगर बायर्स में स्ट्रेंथ है और उसके बाद एकाएक सेलर्स आ जा रहा, तो फिर उस पॉइंट पे हम ट्रेडिंग करना अवॉइड करेंगे। जो पावर का ट्रांसफर है वो काफी स्मूथली होना चाहिए, जो कि यहाँ पे होता हुआ हमें दिख रहा है। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया, ऊपर में टेल बनाया, मतलब बायर्स थोड़े बहुत कमजोर हुए हैं। उसके बाद आपका जबरदस्त रेड कैंडल बना है और इस दोनों अगर आप रेड कैंडल में फोकस करेंगे तो ये आपका कौन सा निगेटिव पैटर्न बना है, ये आपका जो पैटर्न बना है उसको हम लोग बोलते हैं bearish engulfing.
ये आपका bearish engulfing pattern का फॉर्मेशन किया है। अब ये क्या है, जबरदस्त निगेटिव पैटर्न है। और ये पैटर्न बना कब है, जब प्राइस आपका रेजिस्टेंस लेवल से वापस नीचे लौट रहा तब यहाँ पे bearish engulfing pattern का फॉर्मेशन हुआ है। और हम इस पॉइंट को मार्क कर देंगे और उसके बाद जैसे अगला कैंडल ओपन हुआ है इसी पॉइंट करीब यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। ये जो पॉइंट है मेरा एसएल के रूप में काम करेगा और फिर हम अपना टारगेट प्राइस इस लेवल के करीब हम अपना सेट कर सकते हैं। प्रीवियस जो भी लो है उसके बेसिस पे अपना टारगेट प्राइस सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे एट लास्ट हमें क्या देखना है, रिस्क रिवॉर्ड, यानी यहाँ पे हमारा रिस्क कितना है और रिवॉर्ड कितना है। यही हमें फाइनल कंफर्मेशन देगा कि जो ट्रेड सेटअप यहाँ पे मिला है उसके बेसिस पर हमें ट्रेड करना या नहीं करना है। उससे पहले यहाँ पे उम्मीद करते हैं कि कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे। कॉन्सेप्ट क्या है कि रेजिस्टेंस लेवल्स के करीब से रिवर्सल चाहिए और यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग निगेटिव पैटर्न चाहिए। ये पैटर्न अगर हमें मिलता है तो हम ट्रेड लेंगे और सिर्फ और सिर्फ इस रिवर्सल के बेसिस पे ट्रेड नहीं लेना। ये SELL करने का टाइम होता है लेकिन PERFECT TIME नहीं होता। और यहाँ पे हमारा टाइटल क्या है कि हमें यहाँ पे PERFECT TIME खोजना है जहाँ पे हमारा ट्रेड का एक्यूरेसी ज़्यादा हो। ये अच्छा टाइम होता है, आपको यहाँ पे ही प्रॉफिट मिल जाएगा, लेकिन इसके साथ साथ अगर आप निगेटिव पैटर्न आइडेंटिफाई कर लेंगे तो वो सटीक टाइम हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए निगेटिव पैटर्न मिला है और हम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की बात कर रहे हैं तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपका जबरदस्त है, 4.31 है। तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपका वन इस टू टू होना चाहिए, यानी अगर हमारा 100 पॉइंट का एसएल है तो 200 पॉइंट का टारगेट होना चाहिए, तब हम इस ट्रेड के लिए जा सकते हैं, उससे पहले हम ट्रेड के लिए नहीं जाएंगे। और यहाँ पे टारगेट आप इस सपोर्ट लाइन को भी ले सकते हैं, देख सकते हैं सपोर्ट लाइन आपका इस तरीके से जा रहा है, तो इसको भी आप टारगेट के रूप में सेट कर सकते हैं, ये आपका PERFECT टारगेट लेवल बन जाएगा। और अगर आपको इसके बारे में और डिटेल स्टडी करना है, टेक्निकल एनालिसिस अगर आपको सीखना फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो उसके लिए हमने एक सेपरेट कोर्स बना रखा, उस कोर्स को आप इनरोल कर सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप equity2Commodity को डाउनलोड करना होगा, आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। जो हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है वही हमारे ऐप का भी नाम है, या नहीं तो उस ऐप का लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आप डाउनलोड करके आप कोर्स देख सकते हैं, जहां पे आपको फ्यूचर ऑप्शंस का कोर्स मिलेगा, आपको पूरा स्टॉक मार्केट का बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक कोर्स मिलेगा, आपको टेक्निकल एनालिसिस का मिलेगा, चार्ट पैटर्न का मिलेगा, सबको अलग-अलग कोर्स मिलेगा, सबका एक साथ भी मिलेगा। तो आप एक बार कोर्स को जरूर देखिए, वो आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है और वो आपको इंडिपेंडेंट ट्रेडर बनने में हेल्प करेगा। आप ट्रेडिंग को एज ए कैरियर के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारा कुछ देखने के बाद तो आप एक बार जरूर कोर्स को देखिए, पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम दूसरे एग्जाम्पल पे आना चाहेंगे, वहां से आपको ये कॉन्सेप्ट और क्लियर होगा। अब हम आ रहे हैं एच डी एफ सी लाइफ के डेली चार्ट पे। अब यहाँ पे भी हमें क्या करना, हमें सेम चीज करना। सबसे पहले हमें सपोर्ट और दूसरा रेजिस्टेंस लेवल को आइडेंटिफाई करना। चलिए इसको आइडेंटिफाई करते हैं।
प्राइस आपका ऊपर गया, ऊपर से नीचे आया, यहाँ पे एक आपका हाई बना, फिर यहाँ से नीचे आया, यहाँ पे आपका एक लो बना, फिर बैक टू बैक यहाँ पे भी लो बना, फिर यहाँ पे भी आपका लो बना दिया। मतलब हमारे पास मल्टीपल लो हो गए और इन सारे लो को ज्वाइन करते हुए हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं जो कि हमें इस तरह का लाइन देखने को मिलेगा। उसके बाद प्राइस आपका ऊपर गया, यहाँ पे आपका एक हाई बनाया, एच वन बनाया और ये भी आपका एक हाई बना, लेकिन दूसरा हाई इससे नीचे बन गया। फिर देखिए अगला हाई जो बना है ये इसी के करीब बन गया है। तो इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया जा सकता है। इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए करेंगे तो इस तरीके का बनेगा जो कि हमारे लिए कोई काम का नहीं होगा। तो यहाँ पे हमारा एक ये ट्रेंड लाइन हो गया, दूसरा ये ट्रेंड लाइन हो गया, ऊपर वाला रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है, दूसरा सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। अब यहाँ पे हमें कौन से लाइन पे फोकस करना है, रेजिस्टेंस लाइन पे फोकस करना है। कैसा होना चाहिए, इस तरह का होना चाहिए और यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग निगेटिव पैटर्न हमें दिखना चाहिए, तभी हमारे लिए PERFECT TIME होगा SELL करने का। अब देखिए यहाँ पे आया और यहाँ से ये रिवर्सल दिखाया है, यहाँ पे भी SELL कर सकते हैं, लेकिन ये PERFECT TIME नहीं है SELL करने का। क्यों नहीं है? क्योंकि इसके बाद हमें कोई निगेटिव पैटर्न नहीं मिला है SELL करने का। यहाँ पे आने के बाद एक और चीज़ हुआ है कि बायर्स भी कमजोर हुए, ये भी देखना जरूरी है कि बायर्स का कमजोर होना भी जरूरी है। बायर्स भी कमजोर हुए और प्राइस आपका रेजिस्टेंस लेवल से वापस भी लौटा है, लेकिन एक काम नहीं हुआ, निगेटिव पैटर्न जो हमें चाहिए था वो नहीं मिला है। तो यहाँ पे हम इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं करेंगे, ये भी समझना जरूरी है। उसके बाद आपका प्राइस ऊपर गया, यहाँ पे भी आपका टेल का फॉर्मेशन हुआ, मतलब क्या हुआ, बायर्स यहाँ पे भी हमें कमजोर होते हुए दिखे हैं। अब बायर्स कमजोर हो रहा तो हम सेलर्स के ऊपर फोकस करेंगे। सेलर्स यहाँ पे आए हैं और सेलर्स आने के साथ साथ क्या फॉर्म किया है, ये आपका bearish engulfing pattern का फॉर्मेशन किया। जो पैटर्न हमने आपको बताया था वही पैटर्न का यहाँ पे भी फॉर्मेशन होता हुआ दिखा है। ये आपका bearish engulfing pattern का फॉर्मेशन किया जो कि आपका एक जबरदस्त स्ट्रॉन्ग निगेटिव पैटर्न ये माना जाता है। अब हमें यहाँ पे सारा कुछ मिल गया, प्राइस आपका रेजिस्टेंस लेवल से इस तरीके से वापस नीचे लौट रहा है और एक स्ट्रॉन्ग निगेटिव पैटर्न बन गया। अब इसके बेसिस पे हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं, लेकिन कब जाएंगे, एक और कंडीशन है, क्या है कि रिस्क और रिवॉर्ड हमारे फेवर में होना चाहिए। ये अगर मैं बताऊं या ना बताऊं, हर एक ट्रेड लेने से पहले आपको रिस्क रिवॉर्ड अपना चेक करना, फेवर में ट्रेड लीजिए, नहीं फेवर में रिस्क इंक्रीज हो रहा है तो ट्रेड नहीं लेना है। तो यहाँ पे देखिए इस लेवल के आसपास हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा और ये जो सपोर्ट लाइन है मेरा टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा। तो यहाँ के करीब टारगेट मेरा ये हो जाएगा। तो देखते हैं रिस्क रिवॉर्ड कितने मेरे फेवर में है। यहाँ पे भी आपका 2.5 के करीब है, यानी दो गुना होना चाहिए रिवॉर्ड रिस्क के कंपेरिजन में, यहाँ पे ढाई गुना है, तो हम इस ट्रेड के लिए जा सकते हैं। तो सिंपल सा, ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, बस दो पॉइंट आपको आइडेंटिफाई करना। तीसरे एग्जाम्पल पे हम आते हैं। ये आपका हिंदुस्तान यूनिलीवर का डेली चार्ट है। अब यहाँ पे भी हमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करना है। आपका यहाँ पे एक हाई बना है, यहाँ पे आपका एक लो बना है।
फिर ऊपर गया, इसको टच नहीं किया, दूसरा लो हमें इसके करीब देखने को मिला, तो हमें दो लो मिल गया। इन दो को ज्वाइन करते हुए हम इस तरीके से अपना सपोर्ट लाइन ड्रॉ कर लिए। अब यहाँ पे हमें चाहिए रेजिस्टेंस लाइन, जो कि अभी तक नहीं मिला। यहाँ पे प्राइस आया, यहाँ पे आपका हाई टू बनाया। अब इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए इस तरीके से ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया, हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस लाइन मिल गया। अब हमें वापस से फिर से क्या देखना, प्राइस यहाँ से वापस लौटना चाहिए, निगेटिव पैटर्न यहाँ पे बनना चाहिए, और इससे पहले क्या होना चाहिए, बायर्स आपका कमजोर होना चाहिए, यानी बायर्स में कमजोरी दिखना चाहिए। इस तीन पॉइंट को आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले सिस्टमेटिक है, बायर्स कमजोर होना चाहिए, उसके बाद रेजिस्टेंस से रिवर्सल दिखना चाहिए, और उसके बाद क्या होना चाहिए, एक निगेटिव पैटर्न। तो यहाँ पे अब देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल करीब गया, लेकिन क्या बायर्स कमजोर हुआ है, ऊपर में कहीं आपको वीकनेस देखने को मिल रहा, लॉन्ग टेल देखने को मिल रहा, हमें देखने को नहीं मिला, मतलब बायर्स कमजोर नहीं हुआ, पहला पॉइंट सेटिस्फाई नहीं किया। उसके बाद रिवर्सल आया है, ठीक है, कोई निगेटिव पैटर्न बनाया, यहाँ पे भी कोई निगेटिव पैटर्न नहीं बना, यानी तीन में से सिर्फ एक पॉइंट को फॉलो किया, दो पॉइंट फॉलो नहीं किया, हम ट्रेड नहीं लेंगे। अब आपको देखने को मिल सकता है कई बार इसके बाद प्राइस नीचे जाएगा, आपको लगेगा कि हमने अच्छा अपॉर्चुनिटी मिस कर दिया, मिस कर दिया, ठीक है, हम अपने कंडीशंस पे अड़े रहेंगे, कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करेगा नहीं ट्रेड करेंगे। आपको कई बार यहाँ पे फियर होगा, आपको लालच आएगा, लेकिन आपको अल्टीमेटली ये बहुत बड़े नुकसान से बचा सकता है। उसके बाद अगली बार फिर से इस रेजिस्टेंस लाइन को टच किया, अब यहाँ पे क्या हुआ, रेजिस्टेंस लाइन को टच किया और थोड़ा बहुत बायर्स भी यहाँ पे कमजोर होते हुए देखिए, लेट से ही हुआ लेकिन बायर्स में कमजोरी आया जरूर है। और उसके बाद आपका प्राइस नीचे लौटा और काफी हद तक यहाँ पे भी क्या बना है, bearish engulfing pattern बना है, और ये आपका निगेटिव पैटर्न है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ट्रेड ले सकते हैं, और जो ट्रेड हम लेंगे वो इसके आसपास यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे, एसएल हमारा ये रहेगा। और टारगेट प्राइस की बात करें तो ये जो सपोर्ट लाइन है ये टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा, तो टारगेट हमारा यहीं पे होगा। तो यहाँ पे हमें स्टॉप लॉस थोड़ा सा बिग लग रहा और टारगेट थोड़ा सा स्मॉल लग रहा है, तो देख लेते हैं रिस्क रिवॉर्ड मेरे फेवर में कितना है। रिस्क रिवॉर्ड की अगर हम बात करें तो रिस्क रिवॉर्ड है आपका यहाँ पे देख सकते हैं 0.72, यानी अगर हम 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखते हैं तो सिर्फ 70 पॉइंट का टारगेट बन रहा, 72 पॉइंट का टारगेट बन रहा, यानी यहाँ पे रिस्क आपका बहुत ज़्यादा है और रिवॉर्ड यहाँ पे हमें कम देखने को मिल रहा है। तो सारा कुछ होने के बावजूद भी यहाँ पे हम क्या करेंगे, ट्रेड नहीं लेंगे, ट्रेडिंग यहाँ पे हम अवॉइड करेंगे क्योंकि रिस्क रिवॉर्ड हमारे फेवर नहीं है। अब यहाँ से भी प्राइस आपका अच्छा खासा नीचे गया, प्रॉफिट बनाने वाले यहाँ से भी बना सकते हैं, लेकिन हमारे कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं किया, ये PERFECT TIME नहीं है SELL करने का। बहुत सारे बिगनर्स यहाँ पे TRAP हो सकते हैं आसानी से, इसलिए आपको यहाँ पे SELL नहीं करना, PERFECT TIME होता है SELL करने का, जो मैंने कंडीशंस आपको बताया उसके बेसिस पे। सो, उम्मीद करते हैं कि इस तरह का वीडियो आपको पसंद आया होगा, और इस तरह का वीडियो जनरली कोई नहीं बताता क्योंकि यही रियल मार्केट में हमें प्रॉब्लम फेस करने को मिलता है।
सो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।